जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपको KP study point YouTube channel में। तो दोस्तों Assam Rifles की तरफ से एक नई भर्ती जारी कर दिया गया है और इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आ चुका है, यानी कि फुल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, केवल शॉर्ट नोटिस अभी जारी किया गया है। और ये वैकेंसी कांस्टेबल जीडी के लिए है, यानी कि जीडी पोस्ट के लिए ये वैकेंसी जारी किया गया है। तो ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए ये वैकेंसी है। तो आज की इस वीडियो में इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी आपको बताएंगे और कौन-कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, सभी जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन। और ये नोटिफिकेशन आप सभी को बता दें, ये एक शॉर्ट नोटिस है, फुल नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है। और ये नोटिफिकेशन आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, डेट जो है 7 मार्च 2022 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और ये वैकेंसी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं Assam Rifles की तरफ से आया है। और आप सभी को बता दें कि जो ये वैकेंसी जारी किया गया है ये स्पोर्ट्स पर्सन के लिए है, यानी कि जिनके पास स्पोर्ट्स रिलेटेड सर्टिफिकेट है तो वे स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप सभी देखेंगे स्पोर्ट्स पर्सन बताया गया है, रिक्रूटमेंट रैली। इसके बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें बताया गया है online application are invited from Indian national male and female both as prescribed in details advertisement to fill up 104 vacancy. यानी कि यहाँ पे ये बताया गया है कि इसमें जो टोटल आपका पोस्ट है 104 है और इसमें इंडियन मेल एंड फीमेल दोनों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो वैकेंसी है आप सभी देख सकते हैं इन राइफल मैन या rifleman women general duty post, यानी आप सभी को बता दें कि इसमें जो आपका पोस्ट है ये जीडी के लिए पोस्ट है। इसके बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें आपको देखने को मिलेगा last date of receipt of application for all candidate is 30 अप्रैल 2022, यानी कि जो इसका लास्ट डेट है 30 अप्रैल 2022 तक रहने वाला है। और यहाँ पर देखेंगे the online server will start from 26 March 2022, यानी कि जो इसका फॉर्म आपका अप्लाई होने वाला है या 26 मार्च 2022 से जो है अप्लाई शुरू हो जाएगा। और लास्ट डेट की बात करें तो 30 अप्रैल 2022 आपका रहेगा। तो 26 मार्च को जो है Assam Rifles का जो ऑफिशियली साइट है, यानी कि इसकी फॉर्म अप्लाई का जो लिंक है वह एक्टिव कर दिया जाएगा। तो 26 मार्च से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आप सभी देखेंगे यहाँ पे एज लिमिट, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और इसके अलावा जितने भी यानी कि कंप्लीट जो डिटेल्स है इसका फिजिकल का वो इस नोटिफिकेशन में नहीं बताया गया है। और यहाँ पे जानकारी दिया गया है कि इसका फुल नोटिफिकेशन Assam Rifles के ऑफिशियली साइट और एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में जो 26 मार्च को एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर आएगा उस दिन जो है इसका फुल नोटिफिकेशन जारी किए जाएंगे। इसके बाद आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया है how to apply form, तो इसका फॉर्म आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना होगा और ये Assam Rifles के ऑफिशियली साइट पर आप सभी जाकर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इसका वैकेंसी है, अभी ये शॉर्ट नोटिस है, फुल नोटिफिकेशन नहीं है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं इस भर्ती की डिटेल्स के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि इसके अंतर्गत जो आपका एज लिमिट रखा गया है वह अठारह से पच्चीस है इसमें, और जो ओबीसी कैंडिडेट है उन्हें तीन बरस का छूट और एससी एसटी जो कैंडिडेट है उन्हें पाँच बरस का रिलैक्सेशन आपको एज में देखने को मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों क्वालिफिकेशन आप सभी को बता दें कि इसमें टेंथ पास आउट होना चाहिए, यानी कि किसी भी बोर्ड से अगर आप सभी टेंथ पास है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि टेंथ पास। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि इसमें आपके पास जो है नेशनल, यानी कि नेशनल या स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल के अगर आपके पास सर्टिफिकेट है स्पोर्ट्स में, यानी कि स्पोर्ट्स फील्ड में जो है नेशनल या स्टेट या डिस्ट्रिक्ट लेवल के स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है किसी भी गेम में, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। विदाउट स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट का फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो साथ आप सभी को बता दें कि टेंथ पास और साथ ही साथ स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट भी इसमें चाहिए, तो जाकर आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप सभी इसकी कंप्लीट जानकारी जानना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या onlinesarkarijob.com पर विजिट करके भी आप सभी चेक कर सकते हैं। ये मेरा ऑफिशियली साइट है। और ये नोटिफिकेशन अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप सभी इसका नोटिफिकेशन ये डाउनलोड कर सकते हैं और इसकी कंप्लीट डिटेल्स भी पढ़ सकते हैं। और आप सभी को बता दें कि इसमें जो आपका हाइट रहने वाला है, हाइट 170 सेंटीमीटर मांगा गया है मेल कैंडिडेट के लिए, और अगर आप सभी फीमेल है तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर जो है हाइट इसमें मांगा गया है। तो दोस्तों जब भी इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा, 26 मार्च को इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा, उस समय आप सभी को बताएंगे कि कैसे फॉर्म अप्लाई करना है और इसकी कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। लेकिन अभी आप सभी को बता दें कि इसमें सभी स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे, केवल जिनके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है वही स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का सवाल होगा कि आखिर फ्रेशर कैंडिडेट के लिए, यानी कि जो सिंपली टेंथ पास आउट है या ट्वेल्थ पास है, उनके पास किसी भी प्रकार के एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है, तो उनके लिए वैकेंसी कब आएगा। तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया है कि 800 पोस्ट पर जो है आपका भर्ती आने वाला है और ये वैकेंसी दो मंथ बाद जो है आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि जून मंथ तक आने की पूरी संभावना है 800 पोस्ट पर सभी स्टूडेंट के लिए वैकेंसी। पिछले साल की बात करें तो 2021 में आप सभी को बता दें सबसे पहले रिलेशन भर्ती आया था, उसके बाद स्पोर्ट्स का भर्ती आया था, उसके बाद जो है फ्रेशर जितने भी कैंडिडेट है उनके लिए वैकेंसी आया था। और इस साल भी आप सभी देखें तो रिलेशन का भर्ती आ चुका है, आप सभी को पता होगा एक सौ चौवन पोस्ट पर। इसके अलावा ये स्पोर्ट्स का भी भर्ती जारी कर दिया गया है। इसके बाद जो है आप सभी का फ्रेशर कैंडिडेट के लिए वैकेंसी आने वाला है। तो ये भी वैकेंसी बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा। इस चैनल के साथ आप सभी बने रहिए, जब भी वैकेंसी आएगा आप सभी को बता देंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।